फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel A S S education के एक और बेहतर वीडियो में। जैसा कि आप सभी को हम बताने वाले हैं आज दूरी और विस्थापन में अंतर। यह क्लास नाइन्थ के लिए तो इम्पोर्टेंट है ही है, क्लास टेंथ के लिए भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि यह हर बार आपके बोर्ड पेपर में आता है। तो वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा और चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि इसमें से आपके पाँच से पाँच से सात नंबर के आते हैं। तो यदि आपको यहाँ पूरी तरीके से समझ में आ जाएगा तो आप पूरी तरीके से लिख सकते हैं। हम एकदम शॉर्ट फॉर्म में आपको बताने वाले हैं, तो याद भी कर सकते हैं और उसे आसान तरीके से अपने ही शब्दों में याद भी करेंगे, अपने ही शब्दों में लिख भी सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं हम, जैसे सबसे पहले आपका दिया गया है कि दूरी, दूरी क्या होता है। तो सबसे पहले हम दूरी ही समझ लेते हैं। तो चलिए, किसी वस्तु से किसी दूसरे वस्तु तक जाने आने में या जाने में जो समय लगता है उसी को दूरी कहते हैं। चलिए ठीक, तो वस्तु द्वारा तय किए गए पथ की लंबाई को, इसकी लंबाई को, ठीक, यहाँ से मान लीजिए कि यहाँ कोई वस्तु है, इस वस्तु से इस दूसरे वस्तु की यहाँ से यहाँ तक कोई लंबाई होगी, आप जाएंगे यहाँ से यहाँ तक तो इसकी कोई लंबाई होगी ना, तो उसी लंबाई को हम क्या कहेंगे, दूरी कहेंगे। क्या कहेंगे, दूरी कहेंगे। बात आपको समझ में आ गई होगी। अब दूसरा है कि इसमें विस्थापन, विस्थापन क्या है, ठीक, एक निश्चित दिशा में गतिमान वस्तु की प्रारंभिक एवं अंतिम स्थिति के बीच की न्यूनतम दूरी को, दूरी को विस्थापन कहते हैं। ठीक, तो अब कह रहा है कि किसी निश्चित दिशा में, मान लीजिए किसी निश्चित दिशा में आप इस इधर क्या है, पूर्व है, पूर्व से हैं, तो पूर्व दिशा से आप दक्षिण दिशा में जा रहे हैं। अब ठीक, तो यहाँ से एक बिंदु है, यहाँ से एक बिंदु है, तो इसके प्रारंभिक बिंदु एवं अंतिम बिंदु, प्रारंभिक बिंदु एवं अंतिम बिंदु की न्यूनतम दूरी को, अब प्रारंभिक बिंदु ये है, अब ये न्यूनतम बिंदु मतलब कि लास्ट का बिंदु है, या अंतिम बिंदु है, ठीक, इसके बीच की दूरी को, इसके बीच की दूरी को, इसके और इसके बीच की जो दूरी है उसी दूरी को क्या कहेंगे हम, विस्थापन। क्या कहें, विस्थापन। ठीक, क्या कहेंगे, विस्थापन। अब ठीक, तो यहाँ बात आपको समझ में आ गई होगी। तो चलिए दूसरा हम बात करें तो दूसरा की है तो क्या है, दूरी एक सदिश राशि है, दूरी एक अदिश राशि है, सॉरी दूरी एक क्या है, अदिश राशि है, जबकि विस्थापन एक क्या है, सदिश राशि है। ठीक, बात आपको समझ में आ गई होगी कि दूरी एक प्रकार से क्या है, राशि है, विस्थापन एक प्रकार क्या है, सदिश राशि है। ठीक, अब तीसरा है कि दूरी डी से, दूरी को हम किससे कहते, डिनोट करते हैं, डी से। ठीक, इसको डिस्टेंस, इसको डिस्टेंस पढ़ते हैं। दूरी केवल परिणाम को व्यक्त करती है। ठीक, केवल यह जिस दिशा में जाती है उसी को ही व्यक्त करती है। जबकि विस्थापन क्या है, डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट होता है इसको इंग्लिश में कहते हैं। इसको प-, इसमें परिणाम और दिशा दोनों की आवश्यकता होती है। मतलब कि इनके बीच की जो दूरी होती है और उसके बाद इनके जो दिशा होती है कि यह किस दिशा में आप किस डायरेक्शन में आप जा रहे हैं, उसको भी क्या करता है, यह विस्थापन परिमाणित करता है। ठीक, तो आप पढ़ सकते हैं विस्थापन परिणाम और दिशा दोनों को व्यक्त करता है। चलिए आप नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट बात करें। चौथा यहाँ से पॉइंट है कि दूरी को मान, दूरी का मान सदैव धनात्मक होता है। मतलब कि यह दूरी जो होती है वह प्लस में होती है, ठीक, धनात्मक होता है, कभी ऋणात्मक नहीं हो सकता, कभी इसका मान जो होता है ऋणात्मक नहीं हो सकता। लेकिन विस्थापन जो होता है, विस्थापन क्या होता है कि डिस्प्लेसमेंट धनात्मक एवं ऋणात्मक, यहाँ प्लस भी हो सकता है और माइनस भी हो सकता है। विस्थापन, ठीक, विस्थापन प्लस भी हो सकता है और माइनस भी हो सकता है। ठीक, आपको बात समझ में आ रही होगी कि यह प्लस में भी हो सकता है और माइनस में भी। अर्थात कहने का अर्थ जैसे आपका इस, इसमें जो आंसर आएगा वह प्लस में भी आ सकता है और किसमें आ सकता है, माइनस में भी आ सकता है। तो आप इसमें मत घबराइएगा कि विस्थापन आ रहा है, प्लस में आ रहा है यार माइनस में क्यों आ रहा है, माइनस में भी आ सकता है। ठीक, तो अब नेक्स्ट बात करें को पच-, पाँचवें पॉइंट की बात करें तो वस्तु द्वारा तय की गई दूरी कभी भी शून्य नहीं हो सकती। ठीक, जैसे मान लीजिए यहाँ कोई वस्तु है, इस वस्तु की कोई उचित दूरी है, जो यहाँ से दूरी है, यहाँ इस दूरी को, इस वस्तु को यह तक वस्तु, चलिए बात करें तो इसकी वस्तु की दूरी हम बात कर रहे थे, तो यहाँ से वस्तु की जो उचित दूरी होगी, यहाँ तक दूरी होगी, वह कभी शून्य नहीं हो सकती, वह किसी न किसी गिनती में ज़रूर आएगी। बात आपको समझ में आ रही होगी। तो ठीक, तो अब यहाँ से है विस्थापन। विस्थापन क्या होता है, वस्तु द्वारा तय किए गए गया विस्थापन शून्य भी हो सकता है। इसका जो मान हो सक-, सकता है, जो विस्थापन का जो वस्तु विस्थापन वस्तु द्वारा तय की गई जो दूरी होती है वस्तु में उसका क्या हो सकता है, विस्थापन जो होगा वह शून्य भी हो सकता है। क्या हो सकता है, शून्य भी हो सकता है। ठीक, अब चलिए छठे पॉइंट की बात करें तो दूरी वस्तु द्वारा तय किए गए पथ की लंबाई पर निर्भर करता है। यह किस पर निर्भर करता है, इसके लंबाई पर। ठीक, इसके लंबाई पर निर्भर करता है। कौन, वस्तु की जो दूरी होती है, दूरी होती है वह पथ के लंबाई पर निर्भर करता है। ठीक, अब छठे पॉइंट की यदि बात करें तो विस्थापन वस्तु द्वारा तय किए गए पथ पर निर्भर नहीं करता है। इस पर निर्भर नहीं करता, किस पर, तो वस्तु द्वारा तय किए गए पथ की जो पथ पर निर्भर नहीं करता, मतलब इसका जो पथ होता है इस पर नहीं निर्भर करता है, सिर्फ इसके और इसके बीच की जो दूरी होती है उस पर निर्भर करता है। ठीक, तो आपको बात समझ में आ गई होगी और वीडियो भी पसंद आ गई होगी तो अपने दोस्तों यार तक ज़रूर शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन के वीडियोस आपको इस वीडियो इस चैनल पर मिलते रहेंगे। आप और आसान तरीके से याद भी कर सकते हैं। ठीक, तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, take care, good bye, जय हिंद।